हेलो फ्रेंड्स तो आज अपन करेंगे find out capacitance of parallel plate capacitor. तो अपन को है ना capacitance फाइंड करना है किसका, दो parallel plate capacitors का। और इनके बीच में हमने क्या प्रेजेंट कर दी, एक dielectric स्लैब इन दोनों के बीच में हमने प्रेजेंट कर दिए या मतलब इंट्रोड्यूस कर दिए। तो इसके बाद जो इसका capacitance है उसकी जो वैल्यू होगी वो न्यू वैल्यू क्या आएगी, तो अपन को ये फाइंड करना है। तो इसकी थ्योरी है, when a partial dielectric slab is introduced between the plate then the capacitance increases. तो इसमें हमने बता दिया कि जब हमने दो प्लेट्स के बीच में dielectric पार्शियली dielectric स्लैब हमने इंट्रोड्यूस कर दी तो उसके बाद जो हमारा capacitance है वो क्या होगा, वो हमारा बढ़ेगा। अब कैसे बढ़ेगा अपन इसको प्रूव कर लेते हैं। तो उसके लिए अब फिर थ्योरी आई, diagram shows as parallel plate capacitor. तो ये हमारा था डायग्राम, तो इसको क्लियर देखते हैं। तो diagram shows up as parallel plate capacitor, area of each plate is A and D is a distance between plate. तो इसमें इनने क्या बोला, जो ये हमारा डायग्राम है इसमें हमारी दो प्लेट्स हैं वी वन वी टू, इन दोनों का जो एरिया है वो क्या है ए, जो दोनों का एरिया है वो एरिया है ए, और इन दोनों के बीच जो हमने डिस्टेंस लिया है वो हमने लिया है डिस्टेंस डी। फिर उसके बाद आगे क्या बोला है थ्योरी में, now a dielectric slab of thickness plus, मतलब थिकनेस है तो वो हमेशा पॉजिटिव में रहेगी, and dielectric constant K is introduced between the plates. तो जो हमारी dielectric स्लैब की थिकनेस है वो वैसे वो प्लस नहीं है, वो है एक्स। तो ये है हमारी डाइलेक्ट्रिक की थिकनेस। उसके बाद ये जो हमारा ये डायग्राम में जो के है ये क्या है हमारा dielectric कांस्टेंट। फिर उसके बाद आगे है, when positive charge is given to first plate then due to induction negative charge is introduced on inner side of second plate. तो इसमें क्या बोला है, अगर हम ये हमारी ये फर्स्ट प्लेट, इस अगर फर्स्ट प्लेट में हम पॉजिटिव चार्ज देते हैं तो इंडक्शन होने के कारण जो हमारी सेकेंड प्लेट है उसके इनर साइड, अंदर साइड में नेगेटिव चार्ज प्रोड्यूस होने लगेगा। ये आगे हो गया। फिर उसके बाद ये डायग्राम हमको अच्छे से समझ आया कि डायग्राम में हमको क्या-क्या दे रखा है। ये दो प्लेट हमने ली वी वन वी टू, जिनका एरिया था ए, जिनके बीच का डिस्टेंस था डी, और जो एक्स है वो है हमारी थिकनेस dielectric कांस्टेंट की, और जो हमारा dielectric कांस्टेंट है वो है के। उसके बाद हमने बता दिया कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आ कहाँ से रहे हैं। फिर उसके बाद हमारी जो आगे वाली थ्योरी है उसमें लिखा रहेगा कि जो हमारे नेगेटिव चार्ज से एक कनेक्शन है वो हमने दे दिया है अर्थिंग के लिए, अर्थ को दे दिया।
फिर उसके बाद यही जो हमने अभी देखा था, then due to induction of negative charge is introduced on the inner side of second plate और उसके बाद its outer part is connected to earth. तो यही जो हमारी सेकेंड प्लेट का आउटर पार्ट है ये हमने अर्थ से कनेक्ट कर दिया। उसके बाद now if V one is potential of first plate and V two be a potential of second plate then capacitance is, तो ये जो हम वी वन वी टू लिख रहे हैं ये क्या है, ये हमारे पोटेंशियल है और वन टू क्या है, पहले फर्स्ट फर्स्ट प्लेट के लिए और सेकंड प्लेट के लिए। तो अब जो हमारा capacitance वो हो क्या हो जाएगा, C equals to Q upon V one minus V two, ये हो गया हमारा capacitance. उसके बाद now if sigma is the sigma is the surface charge density then electric field intensity is, तो जो हमारा सिग्मा है वो सरफेस चार्ज डेंसिटी है, तो वो जो हमारी इंटेंसिटी हो जाएगी इलेक्ट्रिसिटी की वो क्या हो जाएगी, तो पहले एयर के लिए देख लेते हैं। तो जो एयर के लिए हमारी इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, सिग्मा अपॉन्स में ई नॉट, ये नॉर्मल हो जाएगी एयर के लिए। उसके बाद हमने क्या बोल दिया, मीडियम। अब हमने कोई मीडियम ले जाए ले लिया स्पेसिफिक मीडियम, तो उसके लिए जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, ये हो गया ई एम मतलब इंटेंसिटी किसी मीडियम में, sigma equals to K upon E naught. अब किसी मीडियम में लेने के लिए हमारा एक कांस्टेंट ऐड हो गया यानी इंटू हो गया। फिर now we know that P D equals to electric field and distance, तो पी डी मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो गया, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस। तो हमारा पोटेंशियल डिफरेंस था V one minus V two और इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई हमारी पहले एयर के लिए, जो ये दोनों मीडियम है इन दोनों मीडियम को हम प्लस करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड पहले एयर के लिए, तो वो हमने ऐसा का ऐसा लिख दिया। और इसके बाद थिकनेस ऑफ एयर कॉलम, तो एयर कॉलम के थिकनेस के लिए क्या हो जाएगा, डी माइनस टी, और थिकनेस ऑफ मीडियम, तो थिकनेस ऑफ मीडियम के लिए नॉर्मल टी, जो हमने थिकनेस ली थी वो हमने टी ली थी, यहाँ पे हमने कहीं शो ये रहा, ये हमने शो करा है थिकनेस टी, ये जो है हमारा टी है। तो dielectric स्लैब की जो थिकनेस है वो है हमारी टी। तो पहले एयर कॉलम के लिए वो हो जाएगी डी माइनस टी, मतलब ये जो एयर कॉलम है उसके लिए ये डी ऑलरेडी था ही सही, और उसके बाद एक टी हमने माइनस कर दिया। और उसके बाद जो मीडियम कॉलम के लिए वो हमारी नॉर्मल हो जाएगी टी। फिर उसके बाद हम इसको इक्विवेलेट करेंगे तो हमने ई ए और यहाँ से हमने निकाली थी ई ए की वैल्यू, यहाँ से हमने निकाली थी ई एम की वैल्यू, हम इस इक्वेशन में उसको पुट कर देंगे तो हमारी बनने वाली इक्वेशन में क्या होगा, सिग्मा ई नॉट तो अपना कॉमन निकल जाएगा, फिर यहाँ पे बचेगा डी माइनस टी, यहाँ पे बचेगा टी बाई की टी अपॉन में के। उसके बाद उसके बाद अपन वैल्यू देख लेते हैं, तो अपन को मालूम है जो ई सिग्मा होता है, सिग्मा की वैल्यू होती है क्यू अपॉन ए, तो उसके बाद अपन वो वाली वैल्यू रख देंगे।
जो फिर उसके बाद हमारी वैल्यू आई तो अभी अपन ने इसमें रखा नहीं है तो अपन साइड में देखते हैं। V one minus V two equal to sigma की जगह इन्हें क्या रख दिया? क्यू अपॉन ए तो ए के साथ नीचे क्या बचेगा? ए अपॉन ई नॉट और आगे का ऐसा का ऐसा ही रहेगा। फिर हमारी जो वैल्यू आई V one minus V two की, इसकी वैल्यू हम किसमें पुट कर देंगे? यहाँ से हमने एक बार और V one minus V two की वैल्यू अपन यहाँ से निकाल सकते हैं। तो V one minus V two की वैल्यू कैसे निकाल, निकल जाएगी? V one minus V two उधर चला जाएगा और क्यू अपॉन सी। अब अपने पास V one minus V two की वैल्यू आ गई थी यहाँ से, इस वैल्यू को हमने यहाँ पे रखा। उसके बाद हमारी जो फाइनल वैल्यू इसको इक्वेट करने के बाद आई वो आ गई ए ई नॉट अपॉन में डी माइनस टी अपॉन में D minus T plus T by K. इसके बाद हमने एक कंडीशन ले ली कि जब हमारा जो के है dielectric कांस्टेंट वो अगर इन्फिनिटी हो तो उसके लिए क्या हो जाएगा, तो अगर किसी भी वैल्यू के अपॉन में इन्फिनिटी आ जाए तो उसकी वैल्यू हो जाती है ज़ीरो। तो हमारा फा, फाइनल एक्सप्रेशन कैसा आ गया, E naught E naught into A D minus T बस। और इसके बाद जो आगे वाली वैल्यू थी वो तो हमारी ज़ीरो बनी गई थी। तो यही हमको फाइंड करना था और यही जो एक्सप्रेशन होता है यही हमारा किसके लिए होता है, कैप ये हमारी हो गई capacitance की वैल्यू जो हमको फाइंड करनी थी किसके लिए, जब दो प्लेट के बीच में हमने एक dielectric स्लैब को प्रेजेंट कर दिया। Thank you.